हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे CGHS से रिलेटेड जो आज का अपडेट है, जो कि सभी pensioners और central government employees के लिए है। जैसा CGHS जो अपने बेनिफिशरीज़ के लिए टाइम टू टाइम नए नए अपडेट्स निकालता रहता है, तो दोस्तों अभी जो जो लोग CGHS के बेनिफिशरीज़ हैं, जिसमें कि central government employees और pensioners हैं, उनके लिए जो लेटेस्ट ऑर्डर है हम उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाले हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों आप देख सकते हैं ये नया ऑर्डर है और ये पहले ये ऑर्डर नहीं आया था, अभी लेटेस्ट 2021 में आया है। इसमें inclusion of second wife name in CGHS pensioner card regarding you to follow the procedure enumerated under the, तो एक नया जो रूल आया है जिसमें कि जो है सेकेंड वाइफ का नाम जो है CGHS में एंटर किया जा सकता है। As and when pensioner marries और remarries after retirement he shall intimate the event to the head of office. तो ये कुछ खास कैटेगरी के लोगों के लिए है जो कि दोबारा मैरी करते हैं आफ्टर रिटायरमेंट। तो अगर CGHS की CGHS के जो है जो भी बेनिफिट्स है उसको लेना है तो इसके लिए उनको जो है इंटीमेट करना पड़ेगा CGHS ऑफिशियल्स को। आप देख सकते हैं आपके सामने ये सारा ऑर्डर है। और उसके अलावा the head of office on receipt of the application mentioned above, और उसके बाद से वेरिफिकेशन होगी। वेरिफिकेशन के बाद से जो है इसको CPAO जो भी पे एंड अकाउंट्स ऑफिसर के पास भेजा जाएगा। और when the pensioner does not have any child और children from his previous marriage shall be eligible for full family pension. तो जो फुल फैमिली पेंशन होगी प्लस जो CGHS के जो बेनिफिट्स होंगे वो मिलेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक, एक कैटेगरी जिसमें कि अगर री मैरिज होती है तो उस केस में अगर आप अपनी वाइफ का जो है CGHS के बेनिफिट्स देना चाहते हैं तो उसके लिए आपको जो है CGHS में उनका नाम अपडेट कराना पड़ेगा और CGHS को इंटीमेट करना पड़ेगा। दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट सभी CGHS beneficiaries के लिए, pensioners और central government employees. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.